सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? और आज जो बात करेंगे ये एक आपकी स्कीम है और ये डिसेबिलिटी वाले बच्चों से रिलेटेड है, higher education for person with special needs. और इससे जो है प्रीवियस ईयर आपके क्वेश्चंस भी आए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, छोटा टॉपिक है बट इंपॉर्टेंट है। तो HEPSN ये फुल फॉर्म आपको याद रखनी है, ये एग्जाम के लिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो एग्जाम में फुल फॉर्म आ सकती है। तो इस आगे इसके अंदर क्या क्या जो पॉइंट्स हैं आपके एग्जाम से रिलेटेड हो सकते हैं, तो मैं उनके बारे में आपसे बात करता हूँ। तो आगे चलते हैं। तो जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे ये जो स्कीम है ये किसने दी है? यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने, यूजीसी। ये आपको याद रखना है कि ये जो स्कीम है ये यूजीसी ने दी है। तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि जो यूजीसी का हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, वो न्यू दिल्ली में है। तो जो इंपॉर्टेंट टर्म है जो आपके एग्जाम के लिए बन सकते हैं, तो इससे क्वेश्चन बना सकते हैं, जीके में क्वेश्चन आ सकते हैं इस स्कीम से रिलेटेड, क्योंकि जो आ, कोई भी एग्जामिनर होता है वो वहीं से क्वेश्चन जो है पकड़ता है बच्चों के लिए। आगे बात करते हैं तो जो यूजीसी है, यूनि, जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है, उन्होंने जो है वो तीन स्कीम जो है अभी चला रहे हैं, जिसमें पहली स्कीम है HEPSN, higher education for person with special needs, दूसरी है teacher preparation in special education, और थर्ड है financial assistance to visually handicap teachers. ठीक है, तो ये फुल फॉर्म आप याद रखना तीनों की, HEPSN और TEPSE और FAVHT। तो ये फुल फॉर्म जो है, ये जितनी भी ये जो लेकर आए हैं ये सारी क्या है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए। तो आपको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें जो है बताता जा रहा हूँ। अभी मैंने यूजीसी का हेडक्वार्टर बताया और यूजीसी ने जो है ये तीन आपकी जो है ये दी हैं। आगे चलते हैं। UGC has issued instructions to all universities and colleges for providing 3% relaxation in admission for PWD students. तो क्वेश्चन यहाँ से भी फ्रेम हो सकता है कि यूजीसी जो है स्टूडेंट्स को एडमिशन के लिए कितना परसेंट कोटा दे रही है। तो ये भी आपको इंपॉर्टेंट टर्म है जो मैं आपको बता रहा हूँ, वो 3% रिजर्वेशन जो है यूजीसी दे रही है, तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं। आगे चलते हैं। तो UGC had started the scheme of assistance to universities, colleges for higher education for person with special need, differently abled persons during the ninth five year plan which continued in the 10th plan. तो ये जो आपकी स्कीम है ये यूजीसी ने स्टार्ट करी थी ये, ठीक है, असिस्टेंस मतलब हेल्प प्रोवाइड करने के लिए किसको, यूनिवर्सिटीज को और कॉलेजेस को, ठीक है, during the ninth five year plan. तो ये आपका जीके में क्वेश्चन आ सकता है कि कौन से ईयर प्लान में ये जो है जो आपकी लाई गई थी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है और ये जीके में बन सकता है और ये कंटिन्यूड है टेंथ प्लान में भी। आगे चलते हैं, तो इसके जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव है उनके बारे में बात करते हैं। पहला आपका जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव है to provide equal educational opportunities to differently able persons in higher education institution. तो आपको नाम से भी पता चल रहा है, तो उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी जो है प्रोवाइड करना किनको, स्पेशल बच्चों को हायर एजुकेशन में। तो ये पहला इनका स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव है। दूसरा है to create awareness among the functionaries of higher education about the specific educational needs of differently abled person.
अवेयरनेस जो है बिल्कुल करना कि जो बिल्कुल एक स्पेसिफिक नीड है, एजुकेशनल नीड क्या है एक स्पेशल बच्चे की, उसको बताना कि उसको इक्विपमेंट की नीड है, उसको पढ़ाई के लिए एसेसरीज की नीड है, उसको एडेप्टिव डिवाइस की नीड है, या फिर उसको स्ट्रक्चर की नीड है, या फिर उसको फाइनेंशियल नीड है। तो ये जो है इस चीज़ के बारे में बताती है। थर्ड है to equip higher educational institution with the facilities to provide access to differently abled persons. तो ये क्या है, ये क्या प्रोवाइड कराते हैं, फैसिलिटीज प्रोवाइड कराते हैं किस चीज़ के regarding, provide access to differently abled student. तो जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक बच्चा है जो स्टूडेंट वो चल नहीं पा रहा क्योंकि वो व्हील चेयर पे है, तो उस तरीके का हमें स्ट्रक्चर प्रोवाइड कराना। तो ये क्या है, ये higher education को क्या है, फैसिलिटीज प्रोवाइड कराती है यूजीसी। फोर्थ पॉइंट है आपका to provide special devices to higher education. इनका काम है प्रोवाइड कराना higher education को स्पेशल डिवाइसेस जो बच्चों के लिए हों, इंस्टीट्यूशन को, that will augment the learning experiences of differently abled children. ठीक है, तो जो उनको जो है आगे सीखने के लिए जो है और ज्यादा हेल्प करेंगे चीजों में। फिफ्थ पॉइंट आपका to monitor and implementation of all existing and future legislation and policies. Special बच्चों से रिलेटेड जितनी भी आपकी पॉलिसीज हैं या फिर लेजिस्लेशन है उनको जो है देखना, उनको मॉनिटर करना, ये काम है। आगे बात करते हैं इस स्कीम की जो एलिजिबिलिटी है वो एलिजिबिलिटी क्या है। तो द, जो भी कोई कॉलेज है जो इस चीज की, इस एजुकेशन स्कीम है इसको जो अप्लाई करना चाहता है तो उसके कंपोनेंट क्या है कि वो जो बच्चे होने चाहिए वो विजुअल इंपेयरमेंट से रिलेटेड हो, हियरिंग इंपेयरमेंट से, लोकोमोटर डिसेबिलिटी से, जो इंस्टीट्यूट के अंदर एडमिशन ले रहे हैं। तो डेफिनेशन की जो डिसेबिलिटी है वो उन्होंने किसके, किस प्रकार बताई है, वो डेफिनेशन की जो डिसेबिलिटी है वो उन्होंने पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट 1995, वो मैंने आपको पढ़ा भी रखा है तो आप उसमें पढ़ सकते हो, उसके अकॉर्डिंग जो है उन्होंने बताई है। तो पीडब्ल्यूडी एक्ट में टोटल 60 डिसेबिलिटीज हैं जो उन्होंने कवर करी हैं, वो आप यहाँ पे देख रहे हो और इनको याद कर लेना, ये एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। फंसाने के लिए भी क्वेश्चन आता है कि आरपीडब्ल्यूडी में कौन सी डिसेबिलिटी मेंशन है कौन सी नहीं है। तो इसमें पीडब्ल्यूडी में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि पीडब्ल्यूडी में सिर्फ 60 डिसेबिलिटीज हैं, ठीक है, और आरपीडब्ल्यूडी में टोटल 21 डिसेबिलिटीज हैं, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी में याद रखना ये पीडब्ल्यूडी एक्ट के अकॉर्डिंग जो है एलिजिबिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। थर्ड है, यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया फर्स्ट सेकंड एलिजिबिलिटी में थर्ड एलिजिबिलिटी क्या है, जो भी कोई institution applying for the scheme, scheme के लिए अप्लाई कर रहा है, should have been approved by UGC under, UGC के कौन से सेक्शन के अंडर अप्रूव होना चाहिए, सेक्शन टू एफ और ट्वेल्व बी, ये आप याद रखना, ये इंपॉर्टेंट टर्म है। फिर है आपका fourth, the college should have constitute an expert committee. जो कॉलेज है वो एक एक्सपर्ट कमेटी बुलाएँगे फैकल्टी मेंबर्स की और जो उस फील्ड में एक्सपर्ट हैं डिफरेंटली एबल पर्सन्स की। The committee should meet at least once a year to review the activities related to the concern scheme. तो ये चीज़ आप इंपॉर्टेंट याद रखना कि उस कमेटी को एटलीस्ट वन ईयर में मिलना है और ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं पीडब्ल्यूडी एक्ट के अंदर आपके ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी बनाई गई थी, उसके अंदर जो है उनकी ड्यूरेशन क्या है और उनकी मीटिंग उनको कितने साल में करनी चाहिए, उनकी जो है आपकी टर्मिनेशन भी पूछते हैं और पूछते हैं कि उनकी कमेटी में कितने मेंबर थे। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट है आपका एटलीस्ट वंस अ ईयर, तो ये इंपॉर्टेंट टर्म है, आप ये लिख लेना।
H E P S N scheme है, इसके तीन कंपोनेंट हैं, ये इंपॉर्टेंट याद रखना, पूछ सकते हैं कि H E P S N के कितने कंपोनेंट है, तो टोटल तीन कंपोनेंट है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। तो पहले कंपोनेंट में क्या इंपॉर्टेंट है, establishment of enabling unit for differently abled person, ऐसी यूनिट्स का जो है एस्टेब्लिशमेंट करना, ठीक है, उस चीज के, किस चीज के लिए, बच्चों की हेल्प के लिए। तो ये जो यूनिट है इनका जो प्रोविजन होगा पचास हजार पर ईयर होगा, किस चीज से रिलेटेड, स्टेशनरी से रिलेटेड, जो भी सर्विसेज हैं स्पेशल बच्चों के लिए, काउंसलिंग सेशन से रिलेटेड, तो वो जो है वो उनको प्रोवाइड करना, ये इंपॉर्टेंट है। और इस यूनिट्स का क्या काम है, इन यूनिट्स का काम है कि बच्चों को कोटा प्रोवाइड करना, बच्चों को एक्सेस प्रोवाइड कराना कि वो जो है इजीली एक्सेस कर चीज़ों को। और दूसरी चीज़ है कि बच्चों को जो है काउंसलिंग के लिए जिस भी कोर्सेज पे वो दें उसके लिए उनको जो है काउंसलिंग प्रोवाइड कराना, काउंसलिंग की जो फीस है वो जो ना लगे उसके लिए जो बच्चों को उसके लिए रिलैक्सेशन देना। और जैसे जितने भी जो, अ, डिसेबिलिटीज डे आते हैं, वर्ल्ड कैन डे आता है, केन डे और वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे आता है, उसको जो है बनाना, बच्चों की जो है एनुअल रिपोर्ट बनाना, स्पेशल बच्चों की एनुअल रिपोर्ट बनाना और उनको अवेयरनेस प्रोग्राम जो है उनके लिए चलाना, और बच्चों की जो नीड्स हैं स्पेशल डिवाइसेस के लिए, असिस्टिव डिवाइस के लिए, वो उनको प्रोवाइड कराना। तो ये सब जो काम है ये जो है इन यूनिट्स का काम होता है। अब दूसरे कंपोनेंट पे चलते हैं, providing access to differently abled person. तो यूजीसी क्या है, एक वन टाइम ग्रांट रिलैक्सेशन देती है पाँच लाख का पर college during the plan period. इसमें क्या है कि जो स्पेशल स्टूडेंट हैं वो जो है चीज़ों को इजीली एक्सेस कर सकें, स्पेशल उनके लिए टॉयलेट्स होने चाहिए, रैंप होनी चाहिए, और स्पेशल जो वीआई स्टूडेंट हैं उनके लिए जो है वहाँ पे सुविधा होनी चाहिए, किस चीज़ की, स्पीकर की सुविधा होनी चाहिए, बड़े-बड़े बोर्ड लगे होने चाहिए जो भी आपके, तो विजुअल इंपेयरमेंट के अंदर ब्लाइंडनेस वाले बच्चे आते हैं और लो विजन वाले आते हैं, तो उनके लिए जो है बड़े-बड़े बोर्ड्स प्रोवाइड करना, स्पीकर का इंतजाम करना, जो आपका रोड है उस रोड को जो है थोड़ा टैक्टाइल बनाना, इस तरीके के जो है प्रोवाइडिंग एक्सेस डिफरेंट लेवल बच्चों को जो है एक्सेस प्रोवाइड करना। तो इसी चीज़ के लिए जो है पाँच लाख पर कॉलेज दिए जाते हैं। थर्ड कंपोनेंट है providing special equipment to augment educational services for differently able persons. तो यूजीसी क्या है, डेढ़ लाख रुपए का पर प्लान ट्वेल्थ प्लान में जो है उनको प्रोवाइड कर रही है। तो ये जो है ये इंपॉर्टेंट टर्म है आपकी कि बच्चों को स्पेशल डिवाइसेस जो उनकी हेल्प करें पढ़ने में, ब्रेल प्रोवाइड कराना जो ब्रेल वाले बच्चे हैं और जिनको व्हील चेयर्स चाहिए और जिनको असिस्टिव डिवाइसेस चाहिए, ठीक है, और जिनको नए नए तरीके की जो अभी इन्वेंशन हो रही हैं उन बच्चों से रिलेटेड उनको जो है उस तरीके के इक्विपमेंट प्रोवाइड करना। तो ये जो है यूजीसी का काम है। तो आप चलते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की तरफ। जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो आपका आया हुआ है D triple S B P R T special educator का, तो ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, H E P S N is a scheme to promote test for the disabled. तो secondary education, higher secondary education, higher education या फिर प्राइमरी एजुकेशन। तो H E P S N is a scheme to promote, मैंने आपको बताया था कि ये किसको है प्रमोट करने के लिए, higher education. तो जैसा आपने यहाँ पे देखा भी होगा इसके जो नाम में छुपा हुआ है Higher education for person with special need, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? HEPSN, ठीक है। तो हायर एजुकेशन, हायर सेकेंडरी नहीं होगा, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। तो इससे जो है एक ही क्वेश्चन आया था आपका प्राइमरी स्पेशल एजुकेटर में सेकंड शिफ्ट में, जहां आप यहाँ देख पा रहे हैं स्पेशल एजुकेटर का, ठीक है, 17/10/2021 का, ठीक है। तो आगे चलते हैं। तो इस अभी इस वीडियो के अंदर जो है इतना ही था। ये आपका जो है तीन कंपोनेंट थे जो मैंने आपको बताए हैं, और यहाँ पे जो है ये मैंने आपको एक वंस इन ईयर की जो इंपॉर्टेंट टर्म थी इस स्कीम से रिलेटेड वो बता दी है। यहाँ पे मैंने आपको सेक्शंस के बारे में बताया है, और डिसेबिलिटीज जो पीडब्ल्यूडी एक्ट के अंदर कवर हैं वो मैंने आपको बताई है, और एलिजिबिलिटी मैंने आपको बताई दी है। इसके अलावा जो है आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है वो आपके एक ये इंपॉर्टेंट है कि कौन से प्लान में जो है इसको चलाया गया था, और यूजीसी जो कितना परसेंट कोटा दे रही है, और आगे ये कौन-कौन सी जो है स्कीम चला रही है, और यहाँ पे जो है इनका हेडक्वार्टर दिल्ली में है, और ये जो स्कीम दी है ये यूनिवर्स-, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने दी है, यूजीसी ने दी है। तो अभी इस वीडियो में इतना ही, बाकी आप जो है चैनल पे बने रहें और ऐसी जो वीडियोस हैं मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा जो भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, क्योंकि वैकेंसी जब भी आए ये छोटे-छोटे नंबर ही जो हैं आपको जो है सिलेक्शन दिलाएंगी। तो मिलते हैं जब तक नेक्स्ट वीडियो में, और अगर किसी को कोई भी चीज़ के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है तो मुझे Comment डाउन कर सकता है। मिलते हैं जब तक नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय और पढ़ते रहिए।